अभी पहला फैसला तो ये लिया है कि कोरोना के मामले बढ़ने के कारण से 26 तारीख तक सभी शिक्षा संस्थानों को बंद करने के आदेश दिए गए हैं। और इसलिए है कि अभी एसओपी तो तब चलेगा जब स्कूल प्रारंभ होंगे, लेकिन अभी तो पूरी तरह से बंद रहेंगे। और उसी प्रकार से देखेंगे कि 26 के बाद कोरोना के मामलों की स्थिति क्या रहती है तो अगला जो निर्णय हम उसके ऊपर आधार पर करेंगे, लेकिन फिलहाल अभी सभी शिक्षा संस्थानों को बंद करने के आदेश दिए गए हैं। कोरोना वैक्सीन की 18 साल से ऊपर तो हमारी 100 परसेंट वैक्सीनेशन हो चुकी है और 15 से 18 के जो मध्य में है, वो वैक्सीनेशन का काम भी हमारा जोरों पर चल चुका है और उसमें लगभग अभी तो ये रिपोर्ट हमारे पास है कि 15 से 18 साल तक की परसों तक हिमाचल प्रदेश में 100 परसेंट इस पॉपुलेशन को भी वैक्सीन हो जाएगी। और इसलिए हमने कहा है कि जहाँ तक स्कूलों में ठीक प्रकार से जो हॉस्टल्स वगैरह में खाने की व्यवस्था होनी चाहिए, वो सारी बातें तो होनी चाहिए, लेकिन इसलिए फ़िलहाल अभी तो हमने ये कहा है कि अभी तो हर प्रकार से शिक्षा संस्थान बंद रहेंगे। देखिए, अभी जिन्होंने अगर एग्ज़ाम अनाउंस किए थे तो वो सबके सब नहीं होंगे। और उसके पश्चात है कि 26 के बाद की स्थिति भी तब मामलों में कितनी बढ़ोतरी होती है या कितनी कमी रहती है, उसके आधार पर तब निर्णय करेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल कोई परीक्षा इत्यादि नहीं होंगी।
सर क्या ऑनलाइन पढ़ाई इस दौरान जारी रहेगी और जो टीचर्स हैं उनको लेकर भी हालाँकि एक डायरेक्शन आई है कि वो स्कूल नहीं आएँगे तो क्या ऑनलाइन पढ़ाई रहेगी?
ये कहा गया कि अध्यापक स्कूलों में नहीं आएँगे और जो ऑनलाइन जो शिक्षा है वो साथ के साथ चलती रहेगी और उसमें टीचर्स बच्चों को असाइनमेंट भी देंगे और उसमें और इस सप्ताह के बीच में जब भी कोई यानी जो पढ़ा है उसके टेस्ट इत्यादि करने हो तो वो ऑनलाइन जो वो किए जाते रहेंगे।
सर जो मोबाइल देने थे छात्रों को उसमें किस तरह का सर अभी प्रोग्रेस हुआ है? हालाँकि अभी ताज़ा।
देखिए, उसमें बहुत अच्छी प्रोग्रेस है और उसमें जहाँ जहाँ पर आवश्यकता है और जहाँ से भी मांग आ रही है तो उनको प्रदान किए जा रहे हैं और अभी मोबाइल हमारे पास यानी काफ़ी अधिक मात्रा में है और इसलिए जो भी आवश्यकता होगी तो उसकी पूर्ति करने में हम सक्षम हैं।